नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ नमबर्स को मंटिप्लाइ करने के लिए एक बहुती सांदार ट्रिक मा लीजिए हमें 54 को 36 से मंटिप्लाइ करवाना है तो आप देख लिए मैं इसको कैसे करता हूँ सबसे पहले 5 x 3 होता है 15 4 x 6 होगा 24 अब इसके बाद 4 x 3 आएगा 12 और 5 x 6 आएगा 30 30 प्लस 12 होता है 42 इस 42 को हमें 1524 की एक डिजिट को छोड़ कर लिख देना है और इनको एड़ कर देना है तो हमें मिलेगा 1944 और यही है हमारा आंसर तो आपने देखा कि कितनी आसानी से मैंने ये numbers को multiply करवा दिया हो सकता है कि इस चीज को समझाते हुए मुझे time लग चाए लेकिन अगर आप एक बार इस trick को सीख गए तो आप बहुत आसानी से कोई भी 2-digit multiplication को perform कर पाएंगे चलिए एक और example को लेकर हम इस चीज को और अच्छे समझते हैं मा लीजिए इस बार हमें 43 को 24 से multiply करवाना है तो सबसे पहले 4 into 2 होगा 8 लेकर हम यहाँ पर 8 की बजाए 08 लिखेंगे क्योंकि यहाँ पर हमेशा एक 2-digit नमबर आना चाहिए अब 3 into 4 होगा 12 तो 12 को हम इसके साथ लिखतेंगे अब इसके बाद 3 into 2 होगा 6 और 4 into 4 होगा 16 और 16 में 6 को add करने पर 22 आता है इस 22 को हम इस नमबर की एक digit को छोल कर लिख देंगे और इनको add कर देंगे तो हमें मिलेगा 1032 और यही होगा हमारा answer चलिए एक और example को discuss कर लेते हैं मा लेजिए हमें 76 को 97 के साथ multiply करना है तो 7 times 9 होगा 63 and 6 times 7 होगा 42 अब 7 into 7 is equal to 49 and 6 into 9 is equal to 54 49 plus 54 is equal to 103 इस 103 को हम इस नमबर की एक digit को छोल कर लिख देंगे और इनको add कर देंगे तो हमें मिलेगा 7372 और यही होगा हमारा answer मुझे उम्मीद है कि आप सभी इस trick को समझ चुके हैं इसलिए मैं आपको कुछ questions दे रहा हूँ जिनकी answer आप इसी trick कर यूज करके निकालेंगे और comment section में हमें अपना-पना answer बताएंगे अगर आप सभी को हमारा इस वीडियो पसंद आया है तो आप इस वीडियो को लाइक करके हमें अपना feedback दे सकते हैं Thank you for watching